Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 विषय अर्थशास्त्र Economics के बारे में बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ व्हाट्सएप ग्रुप पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर, तो जाकर वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड करें। Half yearly examination 2022-23 class twelfth subject economics, maximum marks रहेगा 80, टाइम अलाउड is a 3 hours. निर्देश सभी प्रश्नों को हल कीजिए। प्रश्न क्रमांक 1 से 8 तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न पर एक अंक आवंटित है। प्रश्न क्रमांक 9 से 12 तक लघु उत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न 3 अंक का रहेगा। प्रश्न क्रमांक 13 से 18 तक 4 अंकों वाले प्रश्न, 19 से लेकर 24 तक 6 अंक वाले प्रश्न रहने वाला है। तो इस तरह से आपको पेपर पूछे जाएंगे प्रश्न पर, तो ये इन्हीं क्वेश्चन में से ही आपको तैयारी करना है और इससे मिलता जुलता क्वेश्चन आप देख सकते हैं अपनी बुक पर, क्योंकि हर चैप्टर से सिर्फ आपको एक या दो क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, तो आपको इससे मिलता जुलता क्वेश्चन को भी याद कर लेना है। प्रश्न क्रमांक पहला देखते हैं, 1 से 8 तक के रहेगा आपको एक एक अंक वाले प्रश्न। सीमांत उपयोगिता ज्ञात करने के सूत्र लिखिए, पहला प्रश्न। बजट घाटा क्वेश्चन ये पूछे ही जाते हैं। सीमांत उपयोगिता ज्ञात करने का जो फॉर्मूला है यहाँ पर लिखना है। दूसरे पर आपको लिखना है बजट डिफेक्ट क्या होता है, बजट घाटा क्या होता है, उत्पाद शुल्क किसे कहते हैं, किस बाजार में वस्तु विभेद पाया जाता है। उसके बाद पांचवा प्रश्न है प्रतिकूल भुगतान संतुलन क्या है। उसके बाद छठवां प्रश्न है किस बैंक को बैंकों के बैंक के रूप में जाना जाता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद है आपका सातवां प्रश्न, स्थिर विनिमय दर किसे कहते हैं, अधिविकर्ष क्या होता है। इस तरह के आपके क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, तो इससे मिलता जुलता और भी क्वेश्चंस होंगे इस चैप्टर से रिलेट करता हुआ, उनको भी आपको अच्छे से देख लेना है। नौवां प्रश्न है एक आगत के सीमांत उत्पाद तथा कुल उत्पाद के बीच संबंध बताइए। एक आगत के सीमांत उत्पाद तथा कुल उत्पाद के बीच संबंध समझाइए। एकाधिकार बाजार की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। इससे क्वेश्चन आपको जरूर पूछे जाते हैं। एकाधिकार बाजार की विशेषताएं आपको लिखना है। विनियोग गुणांक को समझाइए। समग्र मांग एवं समग्र पूर्ति में अंतर स्पष्ट कीजिए। बारहवां प्रश्न है व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, आपको चार अंतर लिखना है। व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र में आपको अंतर बताने हैं।
पूंजीवाद अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या है, इसके बारे में करना है। अथवा में है कोई एक प्रश्नों को करना है तो व्यष्टि अर्थ समष्टि अर्थशास्त्र के और भी क्वेश्चन है, उनके गुण विशेषताएं, इन सब क्वेश्चन को भी आपको देखना है। लागत वक्र यू आकृति के होते हैं, ये कई बार आपके प्रश्न में पुराने सालों में और पुर तो कई बार ये क्वेश्चन आपको पूछे जा चुके हैं। पूर्ति की लोच का क्या आशय है, इसे प्रतिशत परिवर्तन विधि से कैसे ज्ञात करते हैं, तो ये क्वेश्चन आपको देख लेना है। ये आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपका आईएमपी है। उसके बाद है आपका सोलवा प्रश्न, सरकार बजट के उद्देश्यों को लिखिए। सरकारी जो बजट होते हैं उनके पर्पस क्या होते हैं, इनको यहाँ पर आपको बताना है। बजट के प्रमुख घटकों के नाम लिखिए, यानी कि बजट के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, इनको डिस्क्राइब करना है। उसके बाद है आपका सोलवा प्रश्न, भारत में राष्ट्रीय आय गणना में आने वाली बाधाओं यानी कि कठिनाइयाँ कौन-कौन सी है, कोई चार लिखना है। ये क्वेश्चन आपको कई बार पूछे जा चुके हैं। भारत की राष्ट्रीय आय की वृद्धि हेतु आवश्यक सुझाव दीजिए, कोई चार आपको सुझाव बताना है सोलहवें प्रश्न पर। तो दोनों ही क्वेश्चन आपको कर लेना है। वार्षिक परीक्षा में भी ये क्वेश्चन आने की पॉसिबल बहुत ही ज़्यादा है। तो इस तरह से आपको तैयारी करना है कि आपको लगता है कि हम तैयारी कहाँ से शुरू करें, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से क्वेश्चंस को हमको ध्यान से पढ़ना है। तो यहाँ से आप पूरी चीज़ों को समझ पाएंगे। ये आपको वार्षिक में भी काम आएगा और ये अर्धवार्षिक में भी आपको काम आएगा। जितना ज़्यादा आप इन चीज़ों को सॉल्व करेंगे तो आपको बाकी जो क्वेश्चंस रहेंगे वो आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे। बैंकों के महत्व बताना है तो बैंक से आपके क्वेश्चंस और बनते हैं, बैंक के कार्य बताना है, बैंकों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बैंकों जो भी है उसको आपको बताना है। परमाणिक एवं सांकेतिक मुद्रा में आपको अंतर करना है, कोई चार करना है। व्यापार संतुलन एवं भुगतान संतुलन में अंतर लिखिए। विदेशी विनिमय दर को प्रभावित करने वाले कारकों को लिखिए। ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण रहेगा। मांग को प्रभावित करने वाले तत्व, ये कई बोर्ड एग्जाम में छः अंकों का प्रश्न ये पूछा जा चुका है। मांग को प्रभावित करने वाले एलिमेंट्स कौन से होते हैं इसको आपको बताना है। उपयोगिता से क्या ऐसा है, उपयोगिता की विशेषताएं लिखिए, दोनों ही आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके पेपर पर पूछे जाते हैं। उसके बाद बीसवां, सीमांत उपयोगिता एवं कुल उपयोगिता में पारस्परिक संबंध को तालिका एवं रेखा चित्र के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। सीमांत उपयोगिता एंड टोटल यूटिलिटी में रिलेशनशिप को आपको टेबल्स एंड रे डायग्राम से आपको समझाना है। उदासीन को तालिका एवं रेखा चित्र द्वारा समझाइए। पूर्ति को निर्धारित करने वाले छह तत्वों को लिखिए। औसत लागत और सीमांत लागत में आपको संबंध करना है। तो ये आप लोगों को क्वेश्चन दिख रहा है, तो इसी समान अनुरूप आपको क्वेश्चन दिया जाएगा। तो आपको सारे ही क्वेश्चंस को अच्छे से करना है, क्योंकि इन्हीं में से क्वेश्चन, क्योंकि जो पैटर्न्स को डिज़ाइन किया है वो ऐसा लग रहा है कि इनमें से जो आने के चांसेस है वो बहुत ही रेयरली है, ज़्यादा है आपका। पूर्ति को निर्धारित करने वाले छह तत्वों को लिखिए। औसत लागत और सीमांत लागत में आपको संबंध बताना है, अथवा सहित आपको प्रश्नों को याद करना है, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपका अगर कवर अप हो जाता है तो आपके पेपर में इतनी आसानी हो जाएगी कि आप हर क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। उसके बाद है बाजार मूल्य एवं सामान्य मूल्य में आपको छः अंतर स्पष्ट कीजिए। पूर्ण प्रतियोगिता में मूल्य निर्धारण को निम्नांकित बिंदुओं के अंतर स्पष्ट कीजिए। वस्तु के मांग, वस्तु की पूर्ति, वस्तु की मांग व पूर्ति में संतुलन। तो ये आपके प्रश्न रहे। सभी क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण है। बोर्ड परीक्षा में इसी तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको ये सभी चीज़ों को और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उसको अंदाज़ा लग जाए कि जो Economics का पेपर होता है किस तरह से पूछा जाता है। तो इस तरह से आपको सारे क्वेश्चंस को करना है। एक क्वेश्चन आपका न्यूमेरिकल आता है और इसी चैप्टर से आपको ज़्यादा पूछा जाता है। निम्न सूचनाओं के आधार पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद तथा शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद ज्ञात कीजिए। मध्य दिया दिया गया है, व्यय दिया गया है, तो ये दोनों को आपको देखना है। उपभोक्ता वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन 9300, पूंजीगत वस्तुओं और सेवाओं का उत्पाद 6100, घिसावट व्यय दिया है 900, आयात दिया गया है आपका 1800, निर्यात दिया गया है 2000। तो इस क्वेश्चन को आपको ज्ञात करना है। शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद और राष्ट्रीय उत-, सकल राष्ट्रीय उत्पाद की गणना करना है। तो ये क्वेश्चन आप देख लेंगे। तो ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, दोनों ही आपको बनाने आना चाहिए। निम्न समंकों से आय विधि द्वारा राष्ट्रीय आय की ज्ञात कीजिए। कर्मचारी का पारिश्रमिक दिया गया पंद्रह हजार रुपये, लगान दिया गया पाँच हजार रुपये, लाभ दिया गया पच्चीस हजार रुपये, ब्याज है पाँच सौ, मूल्य ह्रास डेप्रिसिएशन है आपका एक हज़ार रुपये, सकल घरेलू विनियोग है पच्चीस हजार रुपये। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन दिया गया। बहुत ही ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन आपको पाँच या छः नंबर पर पूछे जाते हैं। अत्यधिक मांग से क्या आशय है, इनके कारणों पर प्रकाश डालिए। कीन्स के रोजगार सिद्धांत को समझाइए। ये भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो इन क्वेश्चन में से आपका 50% क्वेश्चन ऐसे है जो रिपीटेशन होने की चांसेस वो बहुत ही ज़्यादा है। तो इस तरह के क्वेश्चंस और इससे मिलता जुलता क्वेश्चन आप चैप्टर से देख सकते हैं। इसी के अकॉर्डिंग अनुरूप आपके परीक्षा पर प्रश्न पूछे जाएंगे। Thank you so much.